सब्सक्राइब करें अपने YouTube channel Samrat medical knowledge को और साथ में दबाएं बेल आइकन को हमारे सभी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार, आज हम लोग जानेंगे apexitra 200 mg capsule के बारे में। Apexitra ब्रांड नेम है, इसका composition itraconazole है। इसके प्रत्येक कैप्सूल में itraconazole 200 mg पाया जाता है। इस कैप्सूल को एपेक्स लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड द्वारा बनाया जाता है, जो 10 कैप्सूल के स्ट्रिप में दो सौ पैंसठ रुपया सत्तर पैसा की कीमत पर किसी भी मेडिकल स्टोर पर इजीली मिल जाता है। इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे apexitra 200 mg capsule का उपयोग कौन-कौन सी बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, इस कैप्सूल को कितने दिन तक कितनी मात्रा में लिया जाता है, apexitra capsule का उपयोग करने के बाद क्या-क्या दुष्प्रभाव हो सकता है, इन सारी जानकारी के लिए बने रहिए हमारे साथ। दोस्तों, apexitra capsule बहुत ही अच्छा antifungal दवा है। इसका उपयोग कई प्रकार के फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए किया जाता है। फंगल इंफेक्शन से होने वाला बीमारी को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे रिंगवर्म। दाद में जब किसी व्यक्ति को अंगूठी के आकार का लाल चकत्ता हो जाता है, जिसमें काफ़ी खुजली होते रहता है, व्यक्ति खुजलाते खुजलाते परेशान रहता है। अगर रिंगवर्म व्यक्ति के सर में हो जाए तो बाल झड़ने लगता है, तब डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ antifungal दवा के रूप में apexitra capsule को प्रिस्क्राइब करते हैं। खुजली में जब किसी व्यक्ति को काफ़ी दिनों से खुजली रहता है, जो काफ़ी दवा करवाने के बाद भी नहीं छूटता है, तब भी डॉक्टर अन्य उपयोगी दवा के साथ antifungal दवा के रूप में इस कैप्सूल को प्रिस्क्राइब करते हैं। अगर किसी व्यक्ति को मुखपाक हो जाता है, स्टोमाटिटिस हो जाता है, मुंह में घाव हो जाता है, जो काफ़ी दिनों से नहीं छूटते रहता है, काफ़ी दवा करवाने के बाद भी नहीं छूटते रहता है, तब भी डॉक्टर apexitra capsule को प्रिस्क्राइब करते हैं, क्योंकि इस दवा का उपयोग करने से मुंह का घाव जल्द ही ठीक हो जाता है, तुरंत समाप्त हो जाता है। जब किसी व्यक्ति को नाखून में, नख में फंगल इंफेक्शन हो जाता है तो उनका नाखून धीरे-धीरे ख़त्म होने लगता है, हाथों के नाखून से पीप बहने लगता है, तब भी डॉक्टर इस कैप्सूल को उपयोग करवाते हैं। औरतों के योनियों में होने वाला फंगल इंफेक्शन, जब औरतें अपना प्राइवेट पार्ट अच्छी प्रकार से साफ़ सफाई नहीं करती है तो उनके प्राइवेट पार्ट में या उसके आजू-बाजू में फंगल इंफेक्शन हो जाता है, जिससे महिलाएं परेशान रहती है। महिलाएं खुजला खुजला कर योनि से ब्लड तक निकाल देती है। इस समस्या को ठीक करने के लिए, इस फंगल इंफेक्शन को ठीक करने के लिए भी अन्य उपयोगी दवा के साथ apexitra 200 mg capsule को उपयोग करवाते हैं। अब जानेंगे apexitra 200 mg capsule के डोजेज के बारे में, इस कैप्सूल का उपयोग कैसे करना चाहिए। तो दोस्तों, एक वयस्क व्यक्ति को apexitra 200 mg capsule प्रतिदिन एक कैप्सूल देना चाहिए। अब जानेंगे apexitra 200 mg capsule के उपयोग करने के बाद क्या क्या दुष्प्रभाव हो सकता है। तो दोस्तों, इस कैप्सूल को खाने के बाद व्यक्ति को चक्कर आ सकता है, पेट में दर्द कर सकता है, दस्त लग सकता है, कब्ज हो सकता है। इस कैप्सूल का उपयोग करने पर लीवर पर बहुत बुरा दुष्प्रभाव पड़ता है, इसलिए इस कैप्सूल को डॉक्टर की देखरेख में खाना चाहिए। दोस्तों, apexitra 200 mg capsule के बारे में और किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए कमेंट कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए तथा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।